हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल investment yogi पर। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और उसके बाद नोटिफिकेशन में ऑल का बटन जरूर दबाइए ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, एक और IPO ने दस्तक दी है और उस IPO में आप कंप्लीट एनालिसिस करेंगे और कंपनी का नाम है KFin Technologies Limited. ये IPO कैसा है, क्या करना चाहिए इस IPO में, कंप्लीट डिटेल एनालिसिस देखेंगे कि क्या इस IPO में Apply करना चाहिए या इस IPO में इस कंपनी को बिल्कुल ही छोड़ देना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि आपको इस तरह के और भी वीडियोस मिलते रहे। Share Market से लेटेस्ट अपडेट, कोई भी IPO हो या फिर कोई भी लेटेस्ट अपडेट हो, कोई भी हैपनिंग हो, इस चैनल पर आपको मिलती रहेंगी। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, के फिनटेक के फिनटेक टेक्नोलॉजीज जो है वो क्या कह रही है, वो कह रही है कि ये एक leading technology driven financial solution platform है और कंपनी प्रोवाइड करती है सॉल्यूशंस किसको, एसेट मैनेजर्स यानी कि जो एएमसी होते हैं उनको, और कॉर्पोरेट इश्यूअर्स को अक्रॉस एसेट क्लासेस यानी कि इक्विटी हो और चाहे वो डेट हो, उनके जो भी आपको इश्यूज हैं यहां पर वो हैंडल करते हुए दिखाई देते हैं। यहां तक कि ये अभी आपने आपको इंडिया का लार्जेस्ट, इंडिया का largest investor solution provider India में म्यूचुअल फंड्स में और एएमसी क्लाइंट्स के सर्विसेज में दे रहे हैं, बता रहे हैं। Company is also servicing 301 funds of 192 asset manager. 301 funds को यहां मैनेज कर रहे हैं एसेट मैनेजर यानी कि जो म्यूचुअल फंड्स कंपनियां होती हैं उनको। सितंबर 30 2022 का ये डेटा है। KFin Technology Limited is one of the two operating CRA यानी कि सेंट्रल रिकॉर्ड कीपिंग एजेंसी है। एनपीएस में भी ये एजेंसी है, इसके पास सितंबर 30 और 22 का ये डेटा है। इसके अलावा जो दूसरी जो कंपनी है वो आप लोगों ने जाना ही है, वो है CAMS. KFin Technology is largest issuer service provider based on several clients. जब अलग-अलग अपने क्लाइंट्स को ये सर्विस देते हैं, जैसे कि वो बड़ी-बड़ी कंपनियां हो गई, उनके इशू आ रहे हैं, IPO आ रहे हैं, उसको मैनेज करना है, तो उसमें ये रजिस्ट्रार की भूमिका अदा करते हैं। तो कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं उसको आप यहाँ पे तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो इन्वेस्टर सोल्यूशन है, account setup, transaction originating, redemption, brokerage calculation, compliances, regulatory record keeping, domestic mutual funds, international pension, alternative and wealth management. यानी कि ये जो एएमसी वगैरह होता है उनके लिए इन्वेस्टर सोल्यूशन ये प्रोवाइड करते हैं। इन्वेस्टर को अगर मान लीजिए कोई IPO में पैसा लगाना हो या फिर एएमसी की अगर बात करें तो वहां पे उसे अगर रिडेम्पशन लगाना हो या खरीदना हो, तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि आपको निपॉन की बात करें तो निपॉन हो गया, एक्सिस हो गया, तो ये यहाँ पर इन लोगों के रजिस्ट्रार की भूमिका में है। दूसरी चीज इशू, इश्यूअर सोल्यूशन, यानी कि अगर आपको IPO लेके आना है इसे किसी कंपनी को, या एफपीओ लेके आना है, कॉर्पोरेट एक्शन प्रोसेसिंग करना है, कोई कंप्लायंसेस रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है, रिकॉर्ड कीपिंग का, एमआईएस वर्चुअल वोटिंग कराना हो, ई एजीएम हो, ई वॉल्ट, ये सब चलते रहते हैं जो प्रोसेस कॉर्पोरेट गवर्नेंस के लिए या IPO एफपीओ के लिए। तो ये सारा मेंटेनेंस का काम ये भी ये कंपनी सर्विस प्रोवाइड करती है। तो यानी ये भी एक बड़ा काम इस कंपनी का हो गया। तीसरा जो काम है वो है global business, domestic and mutual fund service, यानी mortgage services, legal service, transfer agency और फाइनेंशियल अकाउंटिंग। ये एक ओवरसीज काम इस कंपनी का हो गया। फ्रेंड्स, अब कंपनी के फाइनेंशियल्स पे नजर डालते हैं कि कंपनी के फाइनेंशियल्स क्या हैं। अब अगर आप टोटल एसेट्स में देखिए तो साल 2019 में 1021 करोड़, 20 में 868 करोड़, यानी कि एसेट्स यहाँ पे आपको घटते हुए नजर आए। साल 2021 में फिर इसमें इंक्रीमेंटल ग्रोथ हुई 922 करोड़ और उसके बाद मार्च 2022 में 1026 करोड़, यानी कि एसेट्स में कुछ दबाव था और उसके बाद एसेट्स यहाँ पर पीछे वाली जो जो आपका फिगर है उसको यहाँ पर मैच करता हुआ नजर आया। सितंबर 2022 जो अभी का है उसमें ग्यारह सौ अड़तालीस चौदह पॉइंट एट्टी वन करोड़, जो कि सितंबर 21 से आप तुलना करेंगे तो ये बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। टोटल रेवेन्यू की बात करें फ्रेंड्स तो साल 2019 में एक सौ चौसठ करोड़, जो कि मार्च 2020 में बढ़कर के हो जाता है 455 करोड़, फिर 21 में ये 486 करोड़ और मार्च 2022 में 645 करोड़। तो रेवेन्यू आपका बढ़ता हुआ आपको नजर आ रहा है। अगर आप सितंबर क्वार्टर की बात करें तो ये 353 करोड़ अकेले सितंबर में ही हो चुका है, जो कि पिछले साल के मुकाबले यहाँ ज्यादा है। रेवेन्यू के फ्रंट पे कंपनी एक अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ रही है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखिए उन 2019 में 8 करोड़ छियानवे लाख, 2020 में 4 करोड़ बावन लाख। फिर आपको यहाँ पर नुकसान में कंपनी नजर आ रही है 64 करोड़ के नुकसान में 2021 में, और उसके बाद अगर आप देखें तो मार्च 2022 में 148 करोड़ तो उससे उभरती हुई नजर आई, जो कि पिछले साल सितंबर की अगर बात करें और इस साल सितंबर की तो 85 करोड़ इस साल है और पिछले साल 67 करोड़ था। तो इस फ्रंट पर भी कंपनी के नेट प्रॉफिट यानी पैट के फ्रंट पर भी कंपनी का एक पॉजिटिव नजर आ रहा है। नेटवर्थ अगर आप देखेंगे तो नेटवर्थ कंपनी का लगातार कुछ फ्लक्चुएशन के साथ आपको नजर आएगा। 519 करोड़ का नेटवर्थ जो है मार्च 2019 में आपको बढ़ता हुआ नजर आ रहा है 644 करोड़, और अभी सितंबर 2022 की बात करें तो ये 736 करोड़ बहत्तर लाख, जो कि पिछले साल सितंबर में मात्र दो सौ उनहत्तर दशमलव नौ पांच लाख रुपए करोड़ रुपए था। टोटल बोरोइंग की बात फ्रेंड्स करें तो टोटल बोरोइंग्स के फ्रंट पे कंपनी लगातार जो है अपने बोरोइंग्स को घटाती जा रही है। अगर आप देखें तो 406 करोड़ की बोरोइंग 2019 में थी और जो अब घटकर 126 करोड़ हो गई। तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट को यहाँ पे रिड्यूस करना चाहती है और हो सकता है कि कंपनी इसे ऑलमोस्ट डेट फ्री भी कर दे। तो इस तरह से कंपनी के ये फाइनेंशियल्स आपको आपके सामने रहे। अब फ्रेंड्स बात करते हैं कि इस कंपनी का ईपीएस क्या रहे।
ए, क्योंकि देखिए ये सारी चीजों को हमने अभी ऑलरेडी कवर कर लिया है। तो ईपीएस के फ्रंट पे अगर आप देखें तो ईपीएस पॉइंट टू एट आपका उन्नीस बीस में था और उसके बाद नुकसान पे कंपनी थी साल दो हजार बीस इक्कीस में चार रुपए अट्ठाईस पैसे माइनस में और इक्कीस बाईस में नौ रुपए चौवालीस पैसे। तो यहाँ पर कंपनी जो है थोड़ा सा फ्लक्चुएशन करते हुए लेकिन संभलते हुए नजर आ रही है। आप रेट, रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात परसेंटेज में करेंगे तो पॉइंट नाइन सेवन और उसके बाद नेगेटिव में सत्रह दशमलव सात और उसके बाद तीस के आसपास का यहाँ पे रिटर्न ऑन नेटवर्थ है। तो यहाँ पे कंपनी संभलते हुए नजर आई जैसा कि मैंने कहा। कुछ रेशियोज की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो इन्होंने जो प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल की बात करें कि किस रेशियो पे दिया हुआ है हायर प्राइस और उस पर कंपेयर करें तो यहाँ अड़तीस रुपए सतहत्तर पैसे पर इन्होंने ये शेयर दिया हुआ है और अपर ऑफर प्राइस से बुक वैल्यू का रेशियो अगर निकालें तो 9.52 है, यानी बुक वैल्यू से इसका शेयर 9.52 टाइम्स ज्यादा यहाँ पे ऑफर किया जा रहा है। ऑफर जो है पूरी तरह से ओएफएस है, इसलिए ऑब्जेक्ट ऑफ इश्यू यहाँ पे कंपनी के पास कोई भी पैसा नहीं जाने वाला है, तो ये पैसा मिलेगा शेयर होल्डर्स को। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इस कंपनी के पूरे डिटेल एनालिसिस के बारे में। IPO का जो डेट है 19 तारीख, यानी कि आज खुल रहा है और 21 तारीख तक ये चलेगा। दस रुपए की फेस वैल्यू है और प्राइस जो बैंड है वो तीन सौ सैंतालीस रुपए से तीन सौ छाछठ रुपए तक ये चलेगा। 40 शेयरों के लॉट के लिए आपको इशू साइज है 1500 करोड़ रुपए का, पूरा का पूरा 1500 करोड़ यहाँ पर ओएफएस है, कंपनी के पास कुछ भी नहीं जा रहा है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं क्यूआईबी कैटेगरी के लिए इन्होंने कितना दिया है। क्यूआईबी कैटेगरी के लिए 75% एक मुश्त यहाँ पर आपने दे दिया। उसके बाद एनआईआई कैटेगरी के अंदर 15% है और रिटेलर को केवल इन्होंने 10% दिया हुआ है, तो यहाँ पर रिटेलर के लिए कम शेयर्स का अलॉटमेंट है। IPO की फ्रेंड्स ओपनिंग डेट है 19 दिसंबर, क्लोजिंग डेट है 21 दिसंबर। बेसिस ऑफ अलॉटमेंट होगा 26 को। इनिशिएशन अगर आपको IPO नहीं मिलता है, शेयर नहीं मिलता है तो 27 दिसंबर को आपको ये रिफंड हो जाएगा और अगर आपको शेयर मिल जाता है तो 28 दिसंबर को ये आपके DMAT अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा और IPO की जो listing डेट होगी फ्रेंड फाइनली वो होगी 29 दिसंबर। एप्लीकेशन की जो रिटेल कैटेगरी की जो मिनिमम साइज होगी एक लॉट के लिए 40 शेयरों के लिए आपको लगाने होंगे चौदह हजार छह सौ चालीस रुपए और मैक्सिमम कैटेगरी रिटेल में 13 लॉट के लिए 520 शेयरों के लिए एक लाख नब्बे हजार तीन सौ बीस रुपए आपको लगाने होंगे। एच एन आई कैटेगरी के लिए 14 लॉट के लिए आपको 560 शेयरों के लिए दो लाख चार हजार नौ सौ साठ रुपए लगाने होंगे और आपको मैक्सिमम यहाँ पे एच एन आई कैटेगरी में 69 लॉट के लिए 2760 शेयरों के लिए दस लाख दस हजार एक सौ साठ रुपए आपको लगाने होंगे। फ्रेंड्स अगर आप बात करें प्रमोटर होल्डिंग IPO के बाद प्रमोटर की होल्डिंग जो होगी वो बनेगी चौहत्तर दशमलव तीन सात प्रतिशत। अब फ्रेंड्स सवाल उठता है कि क्या करना चाहिए। अगर पहली बात की जाए कि कंपनी के बिजनेस मॉडल की, तो कंपनी का बिजनेस मॉडल बहुत अच्छा है। कंपनी का बिजनेस मॉडल डिपेंड करता है म्यूचुअल फंड्स पे, कंपनी का बिजनेस मॉडल डिपेंड करता है शेयर बाजार पे। शेयर बाजार में जो भी IPO आते हैं, जो भी आपके एफपीओ आते हैं, वह वहां पर कंपनी एक जो अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है तो बहुत सारी कंपनियां इनसे ही अपना IPO मैनेज कराने के लिए कॉन्टैक्ट कर सकती हैं। अगर म्यूचुअल फंड्स की बात की जाए तो एक्सिस हो गया, अगर म्यूचुअल फंड्स की बात की जाए तो आपका निपॉन हो गया, जो कि एक बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, कम से कम इनका तो ये रजिस्ट्रार है और इसके हिसाब से रिकॉर्ड कीपिंग काम काम ये करती हैं। सी के सी आर ए है और पेंशन स्कीम का भी यहाँ पे काम है। तो जैसे जैसे आपको शेयर बाजार का विकास होगा, जैसे जैसे म्यूचुअल फंड का विकास होगा, उसी तरह से इस कंपनी को भी उसमें से हिस्सा मिलना तय है। इनको जो भी रेवेन्यू आता है अपने क्लाइंट्स जो म्यूचुअल फंड्स के ये रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं, उनको जो सर्विस देते हैं म्यूचुअल फंड्स के क्लाइंट्स इनको सर्विस का के बदले आ, उसका पैसा देती हैं। और Share Market में जो भी ये IPO, एफपीओ या भी जो भी कोई काम है रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट, उसके लिए कंपनियों को जो सर्विसेज देती हैं और जो जो वोटिंग कराना हो गया या कोई भी कॉम्प्लायंसेस हो उसका काम कराना हो तो कंपनियां भी इन्हें इनसे सर्विस लेती हैं। तो कुल मिला के बिजनेस मॉडल एकदम इंटैक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। फ्रेंड्स, सवाल उठता है वैल्यूएशन का। तो वैल्यूएशन के फ्रंट पर अगर हम देखें तो 38 39 पर कंपनी ने अपना शेयर जारी किया है और सेम जो इनका जो कॉम्पिटिटर है, ऑलरेडी जो कॉम्पिटिटर है उसका भी सेम टू सेम जो है यहाँ पर प्राइस टू अर्निंग है। तो प्राइस टू अर्निंग के फ्रंट पर यहाँ पर इस IPO को, और आप देखिए कैम्स का जो साइज है वो बड़ा है, इनसे करीब 1.5 टाइम्स रेवेन्यू ज्यादा है और उस हिसाब से अगर आप देखें तो कैम्स के आसपास इन्होंने वैल्यूएशन करके थोड़ी गलती यहाँ पे कर दी। अगर ये IPO 25 से 30 के मल्टीपल पर आता तो और अच्छा हो सकता था। तो फ्रेंड्स, सवाल उठता है कि करना क्या चाहिए। तो पहले तो listing गेन की बात की जाए तो listing गेन में यहाँ पर क्योंकि यहाँ 38 के पी मल्टीपल पर कंपनी ने शेयर दे दिया है तो यहाँ listing गेन की संभावना कम होती जा रही है और इसलिए आप ग्रे मार्केट प्रीमियम की अगर बात करेंगे जिस पर कि थोड़ा सा आपको एनालिसिस रिलाई भी नहीं करना चाहिए, तो यहाँ पर डिमांड कितनी होगी ये आपको पहले या दूसरे दिन देखना होगा और उसके बाद डिसीजन लेना होगा, यानी कि listing गेन थोड़ी डाइजी है। और दूसरी बात करें लॉन्ग टर्म की, लॉन्ग टर्म में बिजनेस सस्टेनेबिलिटी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर एक जो बिजनेस है वो इंटैक्ट है, एकमात्र कंपटीशन है वो है कैम्स का, यही दो कंपनियां हैं और जो कि प्रोवाइड कर रही हैं सर्विसेज इस सेक्टर में। तो सवाल उठता है कि लॉन्ग टर्म में बिजनेस की सस्टेनेबिलिटी क्या है। लॉन्ग टर्म में कोई दिक्कत नहीं है, बिजनेस जैसे जैसे शेयर बाजार, जैसे जैसे कंपनियां आगे बढ़ती जाएंगी, जैसे जैसे जो बिजनेस है आगे बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे म्यूचुअल फंड्स इंडस्ट्री ग्रो करती जाएगी, वैसे वैसे ये कंपनी आगे चलती चली जाएगी। तो लॉन्ग टर्म में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो फिलहाल क्या करना चाहिए, रिस्क है यहाँ पर listing गेन में रिस्क है, और listing गेन के लिए अगर आप जाते हैं तो हो सकता है कि यहाँ पे बहुत ज्यादा listing गेन ना मिले और हो सकता है कि एट पार यहाँ पे listing हो, लेकिन आपको जरूर यहाँ पे दूसरे दिन कम से कम देखना चाहिए कि इस पर्टिकुलर IPO की डिमांड क्या है, तो वो आपका रिस्क कम हो जाएगा। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए तो ये stock एक अच्छा stock है। तो फ्रेंड्स I hope कि इस IPO के बारे में कंप्लीट एनालिसिस आपको बिल्कुल इस IPO के बारे में अपडेट करने में सफल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much friends. Friends I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much friends.